H D F C instant consumer loan अब हमारे डिजिटल सेवा की पोर्टल पे लाइव हो चुकी है फ्रेंड। अगर हमें इस प्रकार का कंज्यूमर लोन लेना हो तो हम किस प्रकार से रजिस्ट्रेशन करेंगे, चाहे वो वीएलई हो या फिर किसी कस्टमर का हमें रजिस्ट्रेशन करना हो। लाइव प्रोसेस दोस्तों हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। इसके साथ ही दोस्तों हंड्रेड प्रोडक्ट में आप कंज्यूमर लोन प्राप्त कर सकते हैं ई जी एम आई के साथ। साथ में ये भी जानेंगे दोस्तों कि कितने तक का लोन सेंशन हो सकता है इंस्टेंट कंज्यूमर लोन के माध्यम से। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी दोस्तों से आग्रह करना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल न्यू Update online को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ्रेंड आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों आपको पता ही होगा कि सीएससी की प्रैक्टिकल एवं इंपॉर्टेंट वीडियो हमारे चैनल पर टाइम टू टाइम आते रहते हैं। जब भी दोस्तों हमें एचडीएफसी की इंस्टेंट कंज्यूमर लोन की आवश्यकता हो, चाहे ये आवश्यकता वीएलई को हो या फिर किसी अन्य कस्टमर को, ध्यान रखने वाली बात यह है दोस्तों कि अगर एचडीएफसी बैंक में आपका अकाउंट है तो आसानी से कंज्यूमर लोन प्राप्त हो सकता है, और अगर एचडीएफसी में किसी प्रकार का बैंक अकाउंट नहीं है तो भी आपकी कंज्यूमर लोन प्राप्त हो सकती है, लेकिन कुछ नॉर्मल से चार्जेस लग सकते हैं। तो चलिए अब हम आगे जानेंगे कि किस प्रकार से हमें कंज्यूमर लोन के लिए लाइव रजिस्ट्रेशन करना है या फिर हम किस प्रकार से लाइव रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं डिजिटल सेवा की पोर्टल के माध्यम से। सबसे पहले हमें करना क्या है दोस्तों, अपनी डिजिटल सेवा की पोर्टल को ओपन करना है। जैसे ही हम ओपन करेंगे इसे लॉगिन भी कर लेंगे। जब हम डिजिटल सेवा की पोर्टल को लॉगिन करेंगे फ्रेंड, पहली डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार की होगी। हमें सर्विसेज पे क्लिक करना है। जैसे ही हम सर्विसेज पे क्लिक करेंगे, इसके बाद हम सर्च पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें लिखना है H D F C loan. तो चलिए हम इसे टाइप करेंगे। जब हम H D F C loan लिखेंगे तो पहली सर्विस हमारे पास हाईलाइटेड होगी, H D F C loan, C S C loan बाजार। इसी ऑप्शन को हमें दोस्तों ओपन करना है, तो इसके लिए हम क्लिक here पे क्लिक करेंगे। पहली डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार से नजर आएगी। हमें क्या करना है, डिजिटल सेवा कनेक्ट पे क्लिक करना है। तो ये रहा दोस्तों एचडीएफसी लोन का डैशबोर्ड। अब हमें आगे क्या करना है दोस्तों, कंज्यूमर लोन प्राप्त करने के लिए लोन की प्रोडक्ट की ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे इस डैशबोर्ड के अंदर। इसी ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। जैसे ही हम इसके इंटरनल डैशबोर्ड में जाएंगे तो बहुत सारे एचडीएफसी के लोन के प्रोडक्ट आप देख पा रहे होंगे। Home loan, gold loan, Kisan gold card, business loan. इसके बाद एक ऑप्शन देख पा रहे होंगे CD consumer durable loan. इसी ऑप्शन पे दोस्तों हमें क्लिक करना है इंस्टेंट कंज्यूमर लोन प्राप्त करने के लिए। तो चलिए हम क्या करेंगे, अब CD consumer loan पे हम क्लिक करेंगे। पहली डैशबोर्ड दोस्तों कुछ इस प्रकार का होगा। हमें करना क्या है, जिनका भी इंस्टेंट कंज्यूमर लोन के लिए रजिस्ट्रेशन करना है उनका मोबाइल नंबर यहाँ पे हम फिल करेंगे। इसके बाद प्रूफ ऑफ टाइप में हमें क्या करना है, पेन सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही हम पैन कार्ड सेलेक्ट करेंगे, इसके नीचे पैन कार्ड नंबर हमें यहाँ पे फिल करना होगा। इसके बाद branch code, LG code, LC code, ये सारे कोड के बारे में भी हम जानेंगे। ब्रांच कोड में हमें क्या फिल करना है दोस्तों, आपके डिस्ट्रिक्ट में एचडीएफसी बैंक का जो भी ब्रांच हो, जहां से आपके सीएससी आईडी का बैंक अकाउंट ओपन हुआ हो दोस्तों, उसी की आईएफएससी कोड की जो लास्ट चार डिजिट होती है वही हमारी ब्रांच कोड होती है, तो उसे ही हम यहाँ पे फिल करेंगे ब्रांच कोड में।
जब हम अपनी ब्रांच कोड फिल कर लेंगे दोस्तों, इसके बाद हमें एलजी कोड और एलसी कोड फिल करने की आवश्यकता होगी। एलजी कोड में हमें करना क्या है, अपनी सीएससी आईडी को यहाँ पे फिल कर देना है। तो जो भी हमारा सीएससी आईडी हो उसे ही हम फिल करेंगे। एलसी कोड में हम यहाँ पे C S C V L E type कर देंगे। जब हम एलसी कोड भी फिल कर लेंगे, इसके बाद टाइप the code show, जो यहाँ पे कोड शो कर रही है उसी कोड को यहाँ पे फिल करना है। इसके बाद हम I agree करेंगे और कंटिन्यू के बटन पे हमें क्लिक करना है नेक्स्ट ऑप्शन में जाने के लिए। ध्यानपूर्वक इस सिक्योरिटी कैप्चा को आपको फिल करना है फ्रेंड। इसके बाद आपको कंटिन्यू कर देना है। हमारी सेकेंड डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार की होगी, इसे एक बार ध्यानपूर्वक आप चेक कर लेंगे। जब आप सारी डिटेल को चेक कर लेंगे, इसके बाद आपको करना क्या है, रिसीव वेरिफिकेशन कोड पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल पे वेरिफिकेशन कोड जाएगी, फिर उस वेरिफिकेशन कोड को यहाँ पे वेरीफाई करना है फ्रेंड। हमारे मोबाइल पे वेरिफिकेशन कोड आ चुके हैं फ्रेंड, हम इसे फिल करेंगे और इसके बाद हम इसे सबमिट करेंगे। सबमिट करने के लिए कर्सर को थोड़ी हमें डाउन करना है, इसके बाद हम सबमिट करेंगे। जैसे ही हमारी मोबाइल वेरिफिकेशन कोड वेरीफाई होती है, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे pre approved offer H D F C bank की ओर से हमें इंस्टेंट लोन जो मिल रहा है वो राशि है तिरपन हज़ार आठ सौ नौ रुपये। अगर हम इतने तक का लोन लेना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और इससे ज़्यादा का लोन चाहिए तो हम ट्राई अदर ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और फिर हम अदर ऑप्शन पे ट्राई करेंगे अगर हमें इससे ज़्यादा का लोन चाहिए। जैसा कि दोस्तों आपको पता ही होगा कि सौ तरह के इलेक्ट्रॉनिक सामान के लिए इस प्रकार का लोन हमें मिल रहा है। तो फ्रेंड हमारे लिए ये राशि काफ़ी है, तो हम क्या करेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार की डैशबोर्ड आपको नज़र आएगी, जिसमें आप अप्लीकेंट डिटेल देख पाएंगे, जहां पे हमारी पर्सनल डिटेल ऑटो फिल हो गई। इसलिए ये डिटेल ऑटो फिल हो गई है क्योंकि H D F C bank में हमारा पहले से ही अकाउंट है और सारी डिटेल वहाँ पे सबमिट की हुई है के वाई सी के माध्यम से। तिरपन हज़ार आठ सौ नौ रुपये का अगर हमें लोन प्राप्त करना है H D F C bank का इंस्टेंट लोन, तो अब हमें आगे करना क्या होगा, कुछ डिटेल को हम यहाँ पे सुधार लेंगे। इसके साथ ही दोस्तों आप देख पा रहे होंगे एप्लीकेंट फ़ोटो यहाँ पे अपलोड करने की, जैसे ही आप इस कैमरा पे क्लिक करेंगे तो इस प्रकार की नोटिफिकेशन आपको नज़र आएगी, अलाउ कर लेना है। जब आप अपने पिक को ले लेंगे फ्रेंड, एक बार अच्छे से अपनी डिटेल को चेक कर लेंगे। परमानेंट एड्रेस यहाँ पे ऑटो आ गई है, तो हमें क्या करना है, करंट एड्रेस में सेव एज एबो पे क्लिक कर देना है क्योंकि वही एड्रेस हमारी सेम टू सेम है। कर्सर को हम डाउन करेंगे। करंट एड्रेस के बाद आप प्रोडक्ट डिटेल देख पा रहे होंगे।
प्रोडक्ट डिटेल पे हम क्लिक करेंगे। प्रोडक्ट डिटेल में आप प्रोडक्ट टाइप देख पा रहे होंगे, चार ऑप्शन इसके अंदर आपको नज़र आ रही होगी। डिलीवरी सीडी का ऑप्शन देख पा रहे होंगे, साथ ही delivery life style finance, OTC digital, OTC life style finance. जो भी ऑप्शन आपको सूटेबल लगे उसे आप सिलेक्ट कर लेना है। डिलीवरी सीडी का ऑप्शन अगर हम लेते हैं तो इसमें हमारी टीवी और भी कुछ प्रोडक्ट आ जाते हैं। इसी प्रकार से ओटीसी डिजिटल लेते हैं तो इसमें हम मोबाइल फ़ोन फाइनेंस करवा सकते हैं। तो दोस्तों इस ऑप्शन को आप ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे, जिस प्रकार का गैजेट आपको परचेज करना हो उसी प्रकार की ऑप्शन को आप सेलेक्ट करेंगे, जो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे एग्जाम्पल में। सीडी डिलीवरी में आपकी टीवी आ जा रही है, ओटीसी डिजिटल में आपकी मोबाइल फ़ोन आ जा रही है। तो आप ध्यानपूर्वक इसे फिल करेंगे। तो हमें क्या करना है, सीडी डिलीवरी हम लेंगे क्योंकि हमें एक एलसीडी टीवी परचेज करना है इस फाइनेंस के माध्यम से। मैन्युफैक्चरर में आप सेलेक्ट कर लेंगे जिस भी कंपनी का जो प्रोडक्ट आप परचेज करना चाह रहे हैं फाइनेंस के माध्यम से। तो दोस्तों हमें प्रोडक्ट सेलेक्ट कर लेना है। रिपोर्ट सस्पेक्टेड एक्टिविटी में हम क्या करेंगे, नो कर देंगे। फिर से हम कर्सर को थोड़ी डाउन करेंगे। प्राइमरी सेरोगेट्स में आप देख पा रहे होंगे कैशबैक सेरोगेट। कस्टमर प्रोफाइल में हमें क्या करना है, कस्टमर प्रोफाइल ही रहने देना है। इसके बाद दोस्तों हमें सबमिट कर देना है। जैसे ही हम सबमिट करेंगे दोस्तों फाइनल डैशबोर्ड कुछ इस प्रकार का होगा, जहां पे आप एप्लीकेशन डिटेल देख पाएंगे, साथ ही एप्लीकेंट नाम। और जैसे ही हम कंफर्म करेंगे आप देख पा रहे होंगे प्री अप्रूवेट तिरपन हज़ार आठ सौ नौ रुपये तक का हम लोन प्राप्त कर सकते हैं, इंस्टेंट लोन। जैसे ही हम कंफर्म करेंगे हमारी इंस्टेंट लोन के लिए रजिस्ट्रेशन हो जाएगी और एक स्लिप जनरेट होगी, जिससे हम जाकर डिस्ट्रिक्ट में जिस भी शॉप के साथ टाई अप हो Hdfc bank का, उस बैंक से इस प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक सामान प्राप्त कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों Hdfc bank का इंस्टेंट लोन किस प्रकार से हम स्टेप बाय स्टेप जनरेट कर सकते हैं, ये सारी जानकारी आपको प्राप्त हो चुकी होगी। इसके अलावा किसी प्रकार का भी कन्फ्यूजन रहता है तो आप हमारे वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, उस कन्फ्यूजन को दूर करने की मैं कोशिश करूंगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.